आज हम तीन तरह से नाश्ता बनाएंगे, वो भी हेल्दी नाश्ता। लास्ट वाली नाश्ता सबकी पसंद की होगी, तो वीडियो में ज़रूर बने रहिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे, अदरक लहसुन हरी मिर्च डालकर सोते कर लेंगे। साथ में हम प्याज भी डाल, हींग, कश्मीरी लाल मिर्च, कटा हुआ टमाटर और इसमें नमक डालकर मिक्स करेंगे ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो। इसमें कुछ मसाले डाल देंगे, जैसे धनिया पाउडर, कूटी काली मिर्च, भुना जीरा पाउडर, चाट मसाला और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम उबले हुए छोले डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस बंद कर देंगे, हरा धनिया और नींबू निचोड़ लेंगे। अब इसे हम गैस से नीचे रख लेंगे। अब ब्रेड लेंगे और एक ब्रेड हाथ में उठाकर छोले मसाले को पूरे ब्रेड में इस तरह से स्प्रेड करेंगे और ऊपर से एक ब्रेड इस तरह से डालकर अच्छी तरह से दबा देंगे। दोनों ब्रेड को हम इसी तरह से कर लेंगे। पैन गरम करेंगे और पैन में हम ब्रेड में घी डालकर रख देंगे और एक मिनट के लिए सेक लेंगे। ब्रेड के ऊपरी साइड भी हम घी डाल देंगे और इसे इस तरह से पलट देंगे और एक मिनट के लिए इसे भी हम सेक लेंगे। सीख जाने के बाद इसे हम ट्रायंगल शेप में इस तरह से कट कर लेंगे और प्लेट में निकाल लेंगे। दूसरे को भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। अब इसे हम सर्विंग प्लेट में इस तरह से सर्व कर लेते हैं रेड चटनी के साथ। अब हम चलते हैं दूसरा नाश्ता बनाने के लिए। तो दूसरा नाश्ता बनाने के लिए हमारे पास बची हुई रोटी है। ये बासी रोटी है, रात की बची हुई। इसको हम इस तरह से रोल करेंगे और रोल करके चाकू से इस तरह काट लेंगे। सारे को काटने के बाद हम इसे बीच में से और हम ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो बीच में से और हम इस तरह से दो तीन कट लगा लेंगे। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में ये कट जाएंगे। अब हम पैन में तेल डालेंगे और गरम करेंगे। इसमें करी पत्ता, राई, हरी मिर्च, हींग और प्याज डालकर इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें एक टमाटर कटा हुआ और पत्ता गोभी, स्वाद अनुसार नमक, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर थोड़ा सा और तीखी लाल मिर्च डालकर अच्छी तरह से हम इसको मिक्स करते हुए पका लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। जैसे ही ये सॉफ्ट हो जाए इसमें हम कटा हुआ रोटी डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये मसालों में और सब्जियों में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब हम गैस में से इसे नीचे करेंगे और प्लेट में इस तरह से सर्व कर लेंगे। तो ये bachi roti ka healthy nashta सब्जियों के साथ बनकर रेडी है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कर दीजिएगा, एक छोटा सा कमेंट कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये इस तरह से ये बनकर रेडी हो गया है। सभी को पसंद आएगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अब हम दूसरा बनाने चल रहे हैं तो ये दूसरा, तीसरा नाश्ता है जो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे, प्याज डालेंगे, पत्ता गोभी डालेंगे, गाजर डालेंगे और फिर आधा कटा टमाटर डाल के स्वाद अनुसार नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल के इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और टमाटर को सॉफ्ट कर लेंगे। टमाटर के साथ सारी सब्जियां भी सॉफ्ट हो जाएंगी। अब इसमें हम डालेंगे मैगी और मैगी का मसाला और अच्छी तरह से एक मिनट तक हम मिक्स करते हुए इसे भून लेंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे और पानी डालकर इसे हम दो से तीन मिनट के लिए हम कवर कर देंगे लो टू मीडियम फ्लेम में। इस तरह से थोड़ा थोड़ा डूब जाने चाहिए मैगी पानी में। और कवर हटाने के बाद दो से तीन मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर गैस बंद करने के बाद इसे हम गर्मा गर्म सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। तो मैगी तो सभी को पसंद आती है, है ना? तो चलिए इसी की खुशी में एक लाइक they दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगली नई रेसिपी के साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।